इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D में ये है गईज एक सीक्रेट टेलीफोन अगर गलती से भी आपने ये टेलीफोन उठा लिया हेलो गाइस वेल्कम बैक टो अनादर वीडियो तो यार यहां पर अपना गेम स्टार्ट हो चुका है पर वेट यह मैं कहां पर इस फोन हूँ मेरा गर कहां पर है और यह बिल्टिंग कौन सी है और गईस आपने स्टार्टिंग में देखा होगा हमारे घर के अंदर एक सीक्रे फोन के कौल को उठाने वाला हूँ पहले तो मुझे अपने न्यू हाउस के अंदर जाना पड़ेगा क्योंकि वो टेली फोन वहीं पर है तो पहले में इस NPC से इसकी कार को चीनता हूँ क्योंकि मुझे फटा-फट महां पर जाना है और उस कौल को उठाकर देखना है क्या हो लेकिन अभी कहां पर गया है वो गाइस यह अपने साथ में कोई साजिश तो नहीं है मुझे अजीब सा ड़ सा लग रहा है कुछ बुरा होने वाला है ऐसा लग रहा है अच्छा यह हमें को चैलेंज मिशन वगेरा दे रहा है पहले हम इसके चैलेंज मिशन को कंप्लेट करका आएंगे तो तब वो टेलीफोन बापस आजाएगा जो अभी गायब हो चुका है तो चलो काईस इसके पहले यहां पर चैलेंज को फटा-फट कंप्लेट करके आते ह जैसी चैलेंज कंप्लेट करेंगे वो टेलीफोन बापस आजाएगा और उसकी कोल कॉम उठा भी पाएंगे और उसको देखते है कोल उठाने के बाद में क्या होता है उके तो जो हमें पहला चैलेंज मिला है उसके एकोडिंग हमें टीरेक्स से साथ बंदे को मरवाना है मत में किसी भी एनपीसी पर एक दो बलट मारूँगा ये डाइनसौर मतलब के टीरेक्स उसी एनपीसी को जाकर मार देगा तो यहाँ पर इसने पहले को मार दिया एक स्कोर हो चुका है हमें टोटल साथ को मारना है ओके यहाँ पर दूसरे को मारने जा रहा है और किसको मारेग ये रहा आजा बिटा चल इसको भी खा ले जल्दी फटाफट यहाँ पर पांच स्कोर हो जाएगा इसके बाद में दो को और मारना है तुझे ओके ये भी खतम चलो फटाफट दो को और दो ये रहे चलो भाई तुमारा भी खेल खतम होने वाला है तो अभी ये शायद ये लड़की को मारेगा ओ भाई एक स्कोर और बचाए ये अपना पहला हो जाएगा मिशन कम्प्लीट ओके ओ योर मिशन कम्प्लीट चेक टेलिफोन इसका मतलब गर के अंदर टेलिफोन बापस आ चुका है हमने जो मिशन कम्प्लीट किया उसलिए शायद वहाँ पर टेलिफोन बापस आ गया क्योंकि यहाँ पर लिखकर आया रुको अभी में चेक कर गया था हूँ वेट ये कैस कैम है वाई अरे वहाँ पर लिखकर आया था बट जितना भी हार्ड हो मुझे इस चेलेंज को भी कम्प्लीट करना पड़ेगा उस टेलिफोन के लिए जो भी गायब हो चुका है तो फटा-फट चलते हैं जुरासिक पारक अंदर और वहाँ पर ही मिलेगा ब्रेक्यू सोरस उसको यहाँ पर पिश्टल से मानना है गाईस वो जो ब्रेक्यू सोरस नायर बहुत ज़ादा बड़ा है पहली बात तो मुझे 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 लग रहा है वो पिश्टल से मडने वाला है बट यहाँ पर इन लोगों ने चेलेंज दिया है तो शायद पिश्टल से मड़ जाए देखते है वैसे गाईस मैं जुरासिक बार्क आ चुका हूँ और पहले तो मुझे वो ब्रेक्यू सोरस को डाइनसोर को ढूनना पड़ेगा कहाँ पर है और यहाँ पर मैंने इन्फिनिटी हेल्थ वगेरा को नहीं लगाया क्योंकि वो जो डाइनसोर है ना यार बहुत जादा सीधा है मतलब कि हमला नहीं करता है बट टीरेक्स भाई पीछे भाग के माड़ देता है हमें वो रहा ओके वो रहा ब्रेक्यू सोरस डाइनसोर बट यार इसको मारने का मिशन क्यों मिला यार ये तो इतना प्यारा सा क्यूर सा हमबल सा डाइनसोर है अगर इसकी जगा बेलोसी रैप्टर या टीरेक्स होता वो अच्छा होता बट चलो कोई ना अभी फट फट इसको मारते हैं पिश्टल से और ये वाल अपना दूसरा चैलेंज भी कम्प्लेट हो जाएगा इसके बाद में शायद वो टेलीफोन हमें देखने को मिल जाए गाईस में इस पर कितनी सारी बलट माली बट इस पर तो बलट का असर ही नहीं हो रहा वेट इसके पास में जाना पड़ेगा शायद ये पिश्टल से मरेगा भी ये नहीं मरेगा अगर भाई नहीं मरा तो वो mission complete नहीं होगा फिर वो हमें telephone देखने को नहीं मिलेगा वहाँ पर भाई प्लीज मर जा यार कितनी bullet माननी पड़ेंगी गाईज इसको मैंने I think यहाँ पर 40 से 50 bullet मार दियोंगी बढ़ इसको कुछ हो नहीं रहा ओ finally guys और ओ तो चलोगाई जल्दी फटाफट चलते है घर के अंदर और देखते है वो telephone वहाँ पर आ गया है या नहीं आया है ओके तो guys मैं घर के पास मैं आ चुका हूँ और अभी तक आपने इस वीडियो को एक like नहीं किया है वेट यार यह क्या हो रहा है guys टेलीफोन क्यों नहीं आ रहा ओके यहां पर फिर से लिख कर आ चुका है कुछ फाइनल मिशन किल थिरी एनपीसी बिड डोग अच्छा यह बाला फाइनल मिशन है guys यहां पर देखो फाइनल मिशन लिखा हुआ है तो चलो फटा फट जली से तीन किल करके आते हैं डोग से आपको बता होगा डोग भी यहां पर एनपीसी को मारता है तो उन से हमें तीन बंदे को मारना है और अपना फाइनल मिशन यह हो जाएगा इसके बाद में 100% यहां पर हमें टेली फ़न मिलने वाले गई यहां पर काफी सारे एनपीसी हैं यही पर मैं बंगाता हूँ पहले डोग को फिर डोग से कड़बाता हूँ मतलब कि तीन किल कननी है तो डोग का चिट कोड़े 600 डोग आ चुका है पहला NPC अपने पासे इसको मरवाते हैं वेट अबे रुगजा भाई कितनी आगे पीछे जा रहा है तेरी जान नहीं बचने वाली चलो एक यहाँ पर हो चुक है हमें टोटल तीन को मारना है और इसके बाद में हमारे साहरे मिशन हो जाएंगे क्या complete इसको मारता हूँ यहां से में फटा फट चलो दो मिशन हो चुक हैं यहां से अपने 2 किल हो चुक हैं यहां से और एक को और मारना है वो रहां सामने इसको में मारता हूँ फटा फट और उसके बाद में चलते हैं अपने घर के अंदर इस बार तो टेलीफोन 100% आएगा और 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 ए विटा ये लो चलो खतम All mission complete now check टेलीफोन मुझे पता था guys यहां पर सारे mission complete हो चुके अभी टेलीफोन आ गया है तो चलो जल्दी जलते हैं घर के अंदर ओकी तो guys मैं घर के अंदर आ चुका हूँ इस बार मुझे बज़ वो टेलीफोन देखना है ओके और टेलीफोन इस बार भी और बाई ये रहा guys ये रहा वो टेलीफोन रुको शायद मुझे यहां पर कोई बटन दवाना पड़ेगा रेड वाला बटन दवाता हूँ यहां पर में डर लग रहा है यहां पर में बटन दवाने वाल हूँ वान टू थ्री वाई ये क्या हुआ guys मैंने तो सिर्फ बटन दवाया था रुको यहां पर कुछ लिख कर आया लोकेशन रैम्प एरिया मैं कुछ समझा नहीं guys अच्छा रैम्प के एरिया के साइड में हमें जाना पड़ेगा वहां की लोकेशन आईए पक्का गाईज वहां पर कुछ नो कुछ तो है भाई कुछ नो कुछ पक्का है वहां पर रुको यहां पर थार कैसा आगई पर जो भी हो भाई इसको लेकर चलते है फटाफट रैम के एरिया साइड मुझे लग रहा है कुछ तगड़ी चीज है वहां पर कुछ तगड़ी चीज है क्योंकि हमने यहां पर तीन मिशन किये और वहां पर टेलीफोन आया और टेलीफोन आने के बाद में एक ड्राउनी सी आवाज आई गाईज उस आवाज आने के बाद में हमें रैम के एरिया की सैट की लोकेशन मिली तो चलो फटाफट वहीं पर चलते है और हाँ गाईज अभी तक आपने इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया है अब तो लाइक कर दो गाईज और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो क्योंकि आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो सिर्फ वीडियो को देखते हो यह रहा मेरे सामने रैम का एरिया लेकिन यहाँ पर मुझे कुछ दिख नहीं रहा गाईज वेट ओके थोड़ा सा की जाना पड़ेगा एक मिनिट वो क्या है सामने यह तो घर लग रहा है ओ भाई साब गाईज रैम के अरिया की सैट की लोकेशन मिली थी और रैम के सैट में यह गर कैसे आ गया एक मिनिट यह गर कहां से आया और यह तनो बड़ा गार है बाई मेरी थार भी इसके सामने च्छोटी सी लग रही है वेट कितनी उची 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 इसकी दिवा रहे ये घर पहले यहाँ पर तो नहीं था बड़ अभी कैसा आया देखो गई सामने रेंबिस के सामने कितने चोटे चोटे लग रहे है और इस कितना जादा बड़ा गार है बाई साब पर वेटे सिकेंड मेरी थार कितनी चोटी लग रहे है और उपर के आस्मान देखो गई ये के हो रहा है ये के निकल रहा है जमीन में से बाई साब ये क्या है गाइस ये तो बहुत बड़ा सा कोई दानव है इसका मतलब ये जो गार है ये इसी दानव का है अब मेरे को समझ में आया वो कोल उठाना इतना खतरनाक क्यों है गाइस एक बार इसको देखो इसके हाथ में एक में तलबार एक में खंजर और उसके और यंगे हो और यह क्यों कि है नए! हाँ!